Hello everyone, welcome to this video. तो आज के इस वीडियो में हमारे साथ हैं दीपक और जिन्होंने CUET के में काफ़ी मतलब हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर्स उन्होंने दो तीन सब्जेक्ट्स मिला है, तो इनसे बात करने वाले हैं और जानेंगे क्या कुछ ऐसे सीक्रेट्स हैं, क्या स्ट्रेटजीज है, क्या मैनेजमेंट्स है जो कि आप भी फॉलो करके और मतलब हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर ला सकते हो पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में। तो स्टार्ट करते हैं। हेलो दीपक,
हेलो सर।
कैसे हो?
अच्छा हूँ सर, आप कैसे हैं?
मैं भी ठीक हूँ। तो दीपक स्टार्ट करो अपने इंट्रोडक्शन से एंड व्यूअर्स को बताओ कि मतलब क्या तुम्हारा स्कोर रहा है एंड कैसा गया, ये थोड़ा इंट्रोडक्शन दो अपने बारे
जी sir. My name is Deepak Kumar Yadav and uh, I have scored a full 100 percentile in three domains, that is economics, history and geography. Along with this, I have scored 97 percentile in English, uh, that is 182 marks.
में।
So this was all about CUET.
Okay, so basically you are from I mean arts background and
Yeah, I am from arts.
and what's your board? I mean twelfth
Uh, sir, I am from CBSE.
CBSE board.
Yes.
तो uh, ये बताओ सबसे पहले कि uh, ये जो तीनों सब्जेक्ट्स में आपने हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर किया हुआ है, तो uh, आपने प्रिपरेशन कैसे किया?
Sir, first of all, uh, preparation से पहले मतलब uh, हमारे टाइम में जब हम ट्वेल्थ में नए नए आए थे तब ये CUET इंट्रोड्यूस हुआ था, तो उस टाइम से ही मतलब का, ये प्लानिंग था कि CUET देना है। तो फिर पहले जैसे कि हमारा बोर्ड का सिस्टम था कि बोर्ड के मार्क्स में होता था, तो हम लोग बोर्ड्स पे ज़्यादा फोकस करते थे। इसके बाद जब CUET आया तो फिर कहीं ना कहीं जो हमारा मेन फोकस था थोड़ा सा डाइवर्ट हो गया, मीन्स MCQ टाइप जो CUET में आते हैं उसकी तरफ हम ज़्यादा प्रेशर मतलब देने लगे। और उसी हिसाब से मैंने भी चालू किया था उसी टाइम में, मतलब अलॉन्ग विथ बोर्ड्स जो क्लासेस में थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं उसके साथ में MCQ भी धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहा पूरे साल।
अच्छा, तो कहने का मतलब ये है कि आपने जो है बोर्ड्स के साथ के ही साथ आपने स्टार्टिंग से अपने फोकस था आपके माइंड में कि हाँ CUET इंट्रोड्यूस हो चुका है, तो आपको मतलब स्टार्टिंग से अपने CUET के लिए पढ़ना स्टार्ट कर दिया था, MCQs आपने प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दिया।
जी।
तो मतलब जो भी स्टूडेंट्स CUET सबको पता है कि CUET इंट्रोड्यूस हो चुका है और किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए CUET देना पड़ता है, तो मतलब स्टार्टिंग से ही लोगों को, जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं उनको स्टार्टिंग से अपने बोर्ड के स्टार्टिंग से ही MCQ प्रैक्टिस स्टार्ट करना चाहिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, क्योंकि अब दो साल CUET हो चुका है तो काफ़ी क्वेश्चन भी मतलब आ चुके हैं हमारे पास, तो क्वेश्चंस उनको देखना चाहिए। हाँ, तो ये बताओ कि जैसे कि साथ में बोर्ड्स होती हैं, प्री बोर्ड्स होती हैं, तो उसके साथ बोर्ड्स में तो क्योंकि ये होता है कि पढ़ना पड़ता है, सब्जेक्टिव होता है वहाँ पे, और CUET में ऑब्जेक्टिव चीज़ें होती हैं, तो इसमें टाइम कैसे डिवाइड करते हो, जैसे कि ऑब्जेक्टिव के लिए अलग पढ़ना और सब्जेक्टिव के, क्योंकि सब्जेक्टिव तो काफ़ी मतलब है कि बोर्ड्स में सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं तो वो तो प्रायोरिटी होना चाहिए, तो प्रायोरिटी होता भी है।
जी। जी।
कई सारे स्टूडेंट्स की ये क्वेरीज होती हैं कि हम लोग बोर्ड्स के लिए ही पढ़ते रह जाते हैं और CUET के लिए उतना मिलता नहीं है टाइम, तो वो अल्टीमेटली कभी कभी बिना पढ़े भी लोग CUET देते हैं, तो जो भी नॉलेज होता है उसके बेसिस पे उनका स्कोर आता है। तो एक स्ट्रैटेजी क्या होती है जो आपने फॉलो किया था, जो आपको हंड्रेड परसेंटाइल आपके तीनों सब्जेक्ट्स में दिलाया है, तो उसको आप थोड़ा डीपली एक्सप्लेन करिए।
सर आ, मेरा मानना ये है और मेरा एक्सपीरियंस भी ये रहा है कि अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हैं तो पहले आपको एक स्ट्रेटेजी, एक प्लानिंग करना पड़ता है छोटा सा। अगर छोटा एग्जाम है तो छोटा प्लानिंग चाहिए, बड़ा एग्जाम तो बड़ा प्लानिंग चाहिए। तो वैसे ही सबसे पहला स्टेप है कि अपने टाइम को एनालाइज करना कि मैंने कब रियलाइज किया कि मुझे एग्जाम देना है, मेरे पास वन ईयर का टाइम था, दैट इज इनफ टाइम। पहले टाइम को एनालाइज किया, फिर खुद को एनालाइज किया कि मैं किस तरीके से पढ़ने में कंफर्टेबल हूँ, क्या मैं साथ में दोनों को लेकर चल सकता हूँ, या फिर पहले मैं बोर्ड्स का कर लूँ या फिर पहले उसके बाद में CUET का देखूँ। खुद को एनालाइज करना जरूरी है। और नेक्स्ट स्टेप होता है कि आप सिलेबस को देखें कि सिलेबस कैसा है, कैसे क्या क्या पैटर्न है, क्या सीबीएसई से मैच करता है। जैसे से फॉर एग्जांपल जो इकोनॉमिक्स का हमारा सिलेबस था उसमें एलेवेंथ भी इंक्लूडेड था, तो फिर वो देखना जरूरी है। फिर एलेवेंथ के जो कंसेप्ट है उसको रिवाइज करना जरूरी है। तो पहले हमने सिलेबस देख लिया, उसके बाद क्योंकि आ, मेरे टाइम में एक बार एग्जाम हो चुका था, तो मैंने क्या किया कि गूगल में कहीं कहीं रफ, ऐसे तो प्रॉपर क्वेश्चन नहीं मिलते बट रफ क्वेश्चंस मिल जाते हैं कि हाँ ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं। उन क्वेश्चंस को देखा कि, कि किस लेवल में क्वेश्चन वो पूछ रहे हैं, कहाँ से पूछ रहे हैं। फिर उन क्वेश्चंस को देखा, फिर एक मिनिमल मतलब स्ट्रेटेजी बना लिया कि नहीं बोर्ड्स में भी अच्छा करना है प्लस CUET को भी लेकर चलना है। तो जब भी बोर्ड्स के लिए हम NCERT पढ़ते हैं तो क्या होता है कि हम लोग थ्योरी बेस्ड ज़्यादा होते हैं कि हमें आंसर्स लिखना है, लॉन्ग लॉन्ग आंसर्स लिखना है। मैंने क्या किया था, मैंने उस पर भी फोकस किया था, लेकिन साथ ही साथ जो की पॉइंट्स हुए, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे अगर हिस्ट्री का बात कर लें तो हमारा जो NCERT होता है उसके साइड में ब्लू कलर से कुछ कॉलम्स दी होती हैं, तो वहां से आ, मतलब क्या ऐसे कहने में अच्छा है कि वो CUET का फेवरेट कॉर्नर है, वो सब CUET का फेवरेट कॉर्नर्स होता है, उसको अच्छे से फोकस करना होता है जो कि बोर्ड्स में नहीं आते। तो मैंने एक चैप्टर पढ़ा, फर्स्ट रीडिंग में मैंने बोर्ड के हिसाब से पढ़ लिया, थ्योरी बेस्ड आइडिया हो गया। सेकंड रीडिंग में भी चलो बोर्ड्स के हिसाब से पढ़ लिया। थर्ड रीडिंग में लेकिन क्या करना है, जो की पॉइंट्स है हमारा, जो डेट्स है उसको अलग से नोट डाउन करके वही आपका नोट्स धीरे धीरे बनते चला जाता है और लास्ट में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होता है सर। तो इस तरीके से शॉर्ट स्ट्रेटेजी था मेरा।
अच्छा अच्छा, तो मतलब आपने कितने घंटे स्टडीज़ की? जैसे ये काफ़ी लोग, वैसे तो ये मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा इरिलेवेंट मानता हूँ, बट क्योंकि काफ़ी लोग पूछते हैं तो ये भी मैं आपसे पूछ दे रहा हूँ कि आपको आपने कितने घंटे स्टडीज़ की थी?
सर एक्चुअली हाँ, कुछ लोगों के लिए घंटे मैटर्स करते हैं, कुछ के लिए नहीं करते। तो जैसे मैं क्वालिटी बेस्ड स्टडी करता था कि चलो दो घंटे ही पढ़ूंगा बट मैं क्वालिटी टाइम दूंगा अपने स्टडी को, मुझे छह घंटे नहीं पढ़ने, मुझसे होगा भी नहीं। और सर मैं एक ऐसा स्टूडेंट रहा हूँ कि आ, मुझे फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है, मूवीज देखना भी अच्छा लगता है, प्लस स्कूल में जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज होते हैं, वेदर डांस, स्पीच, हर चीज़ में पार्टिसिपेट करते रहा और अपना पढ़ाई के लिए भी टाइम देते रहा। तो कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है सर। आप सिक्स आवर दे रहे हो कोई मायने नहीं है, बट अगर आप डेली टू आवर्स भी दे रहे हो daily without any fail, that means आपका हो रहा है।
बहुत इंपॉर्टेंट आपने यहाँ पे बात की, क्योंकि काफ़ी मतलब लोग होते हैं कि मतलब कुछ लोग तो बहुत कैजुअल ले लेते हैं कि मतलब पढ़ते ही नहीं है और लास्ट में जाके उन्हें काफ़ी डिफिकल्टी होता है, और कुछ लोग होते हैं काफ़ी सीरियस होते हैं स्टार्टिंग से ही, तो ना वो स्कूल जाते हैं ना ही वो एक्स्ट्रा करिकुलर तो दूर की बात, तो स्कूल भी नहीं जाते हैं एंड बहुत मतलब ऐसे सीरियस हो जाते हैं। तो बट एक बैलेंस मेरे हिसाब से भी, मेरा भी ओपिनियन यही है जैसा कि तुमने बताया कि बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। आपको स्कूल भी देखना है, आपको फैमिली भी देखना है, आपको मौज मस्ती भी करना है और साथ में आपको कं, मतलब कंटिन्यू करना है कंसिस्टेंसी के साथ, तो काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं उनके लिए यही होगा कि आप कंसिस्टेंटली फॉलो करें, स्टार्टिंग से ही आपको फॉलो करना है, जैसा कि बताया दीपक ने, स्टार्टिंग से ही आपको माइंड मेकअप कर लो, क्योंकि CUET आपको देना ही देना है।
जी।
सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहिए तो, या फिर बहुत अदर यूनिवर्सिटीज़ भी एक्सेप्ट करती हैं, तो उसके लिए आपको कंसिस्टेंट स्टार्टिंग से रहना पड़ेगा। एंड NCERT, अच्छा ये बताओ सिलेबस के हिसाब से NCERT के अलावा भी पूछे जाते हैं या फिर NCERT के अंदर से ही क्वेश्चंस होते हैं? डिफिकल्टी लेवल कैसा होता
आ, सर ये सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट वेरी करता है। जैसे हिस्ट्री और ज्योग्राफी प्रॉपर NCERT से आया था, उससे बाहर से कुछ नहीं आया। बट जैसे अगर इकोनॉमिक्स जैसा सब्जेक्ट का हम बात करें तो कई बार क्या होता है कि हम लोग बोर्ड्स के लिए रेफरेंस बुक्स बहुत सारे यूज़ करते हैं जो मार्केट में आता है, तो वो थोड़े से हेल्पफुल होती हैं NCERT के साथ में, क्योंकि NCERT जो है वो NCERT इकोनॉमिक्स वाला काफ़ी मतलब कंपाइल्ड है, शॉर्ट है, तो एक अच्छे अंडरस्टैंडिंग के लिए कोई आपको सिंपल बुक, बेहतर सा बुक मिल जाता है कोई भी पब्लिकेशंस का, then it is okay economics के लिए।
है? ओके, तो इकोनॉमिक्स के लिए आपको थोड़ा अदर भी देखना पड़ेगा, बाकी हिस्ट्री के लिए आप NCERT।
Proper NCERT।
अच्छा दीपक, तो आप ये बताइए कि आपने अपने प्रिपरेशन के टाइम में मतलब क्या कोई कोचिंग या फिर ऐसा कुछ लिया था आपने CUET के लिए?
जी। आ, सर एज सच मैंने कोई कोचिंग नहीं लिया, बट हाँ टेस्ट सीरीज मैंने लास्ट के टाइम पे टेस्ट सीरीज ली थी ताकि मैं अपने आप को एनालाइज कर सकूँ और मतलब एक लेवल देखने के लिए मैंने ले लिया था। तो आप कोई भी टेस्ट सीरीज अगर आप अफोर्डेबल है तभी लीजिए, मैं इतना इतना कोई ज़रूरी नहीं है। और, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब आप टेस्ट सीरीज लेते हैं तो उसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी हाई लेवल के होती है, मतलब CUET लेवल की नहीं होती, उससे बहुत हाई लेवल का होता है। तो मेरे साथ भी ऐसा होता था कि 200 में 80 आ रहा है, कभी 50 भी आ रहा है 200 में, तो बहुत डिमोटिवेट हो जाता था। तो इस चीज़ से आपको डिमोटिवेट नहीं होना है। जो मेरा एक्सपीरियंस है कि आप लास्ट के टाइम पे टेस्ट सीरीज लें, पहले मत लें। लास्ट के टाइम पे टेस्ट सीरीज लें, कोई भी कोचिंग सेंटर में नॉमिनल सबका सेम सेम ही होता है, इतना कुछ डिफरेंस नहीं होता है। तो इसलिए आपको लास्ट के टाइम में अगर टाइम है आपके पास और अगर अफोर्डेबल है, अगर लगता है कि नहीं खुद से हो जा रहा है, देन ओके, आपको टेस्ट सीरीज की भी जरूरत नहीं है, आप खुद से कर सकते हैं।
हाँ, मतलब कि लास्ट टाइम पे आपने टेस्ट सीरीज लिया था अपने प्रैक्टिस के लिए, जिससे कि आप एक बार एनालाइज कर पाओ कि कैसा है। एंड ये भी ध्यान रखने वाली बात है जो भी सुन रहे हैं इस वीडियो को, जैसा कि दीपक ने बताया कि कभी-कभी टेस्ट सीरीज में जो है मतलब कभी-कभी जो हायर क्वेश्चंस होते हैं वो भी होते हैं, बट CUET में उतना हाई लेवल क्वेश्चन नहीं आता है।
जी।
तो अगर आपके स्कोर कम है तो आप डीमोटिवेट मत हो जाना, तो इस बात का ध्यान रखना। अच्छा ये बताओ आपका ट्वेल्थ का स्कोर क्या रहा है?
सर ट्वेल्थ में मेरा सिक्स सब्जेक्ट था तो उनमें 94.6 परसेंट आया है और अगर फाइव बेस्ट पकड़े तो 95 परसेंट।
ग्रेट, तो आपको कांग्रेट्स इस बात के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं स्टार्टिंग में कांग्रेट्स करना भी भूल गया था, CUET के आपने बहुत अच्छा अपना स्कोर आपका रहा और ट्वेल्थ में काफ़ी बढ़िया स्कोर किया आपने, तो इसके लिए कांग्रेट्स। अच्छा, इस पर बाद में हम लोग इस पर थोड़ा और डिस्कस करते हैं कि आपने डी यू के लिए भी प्रेफरेंस किया होगा, CUET दिया है ऑब्वियसली, तो आपका टारगेट होगा दिल्ली यूनिवर्सिटी, और आपका इतना अच्छा मार्क्स आया है तो आप का क्या प्रेफरेंस है, कौन सा कोर्स आप परस्यू करना चाहते हो?
सर मैं बीए पॉल साइंस कंटिन्यू करूंगा।
ओके, तो आ, आपका कौन सा ड्रीम कॉलेज होगा डी यू के लिए, तो कुछ तो सोचा होगा।
Obviously Hindu college sir.
हाँ, तो हिंदू कॉलेज जैसा कि पता होगा आपको भी, और नहीं पता है तो मैं बता दूं कि हिंदू कॉलेज जो है इंटायर दिल्ली यूनिवर्सिटी में पॉल साइंस के लिए फेमस है एंड काफ़ी मतलब उसका कट ऑफ भी हाई जाता है, बट यस आपको क्योंकि आपने काफ़ी अच्छा स्कोर किया है तो आपके चांसेस हैं उसमें। तो ये बताइए कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के बारे में आपको कैसे पता लगा?
सर फर्स्ट ऑफ ऑल जब स्टार्टिंग किया था प्रिपरेशन का तो सोचा कि नहीं कोई भी यूनिवर्सिटी मिल जाए, मतलब इतना ऊपर नहीं रखा था एक्सपेक्टेशन कि कुछ भी मिल जाए बस हो गया। जब धीरे धीरे आया एग्जाम तो मतलब मेरा ये स्टोरी मतलब काफी मुझे खुद के ऊपर कभी कभी हंसी आता है। एग्जाम से पहले तक चलो कोई भी यूनिवर्सिटी मिल जाए, जब एग्जाम दे के आया तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हो गया कि नहीं बीएचयू देख सकते हैं। फिर जब स्कोर कार्ड आया तो बोला नहीं अब डीयू जाना है, चाहे कोई भी कॉलेज मिल जाए। <laughs> और अभी सर ये स्कोर कार्ड जब से मिला तब यूट्यूब में काफी सारे वीडियोस हैं डीयू के बारे में देखा, लगा कि नहीं मेरे जो मेरा जो स्कोप मतलब स्कोप होगा बहुत ज्यादा होगा डीयू में, प्लस जो वहाँ का प्लेटफॉर्म दिया जाता है, एनवायरनमेंट है, वो मुझे बहुत हेल्प करेगा। तो मैंने सोचा कि नहीं अब तो डीयू ही जाना है जब स्कोर आ गया तो।
डेफिनेटली डी यू काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर देता है एंड काफ़ी आपको बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी डी यू में, एंड प्रोफेसर्स तो काफ़ी अच्छे होते हैं, मतलब ओवरऑल बहुत डेवलपमेंट हो जाता है किसी भी स्टूडेंट्स का डी यू में अगर एडमिशन होता है तो। इसलिए तो काफ़ी लोग डी यू में एडमिशन लेने के लिए काफ़ी मेहनत करते हैं, काफ़ी एक्साइटेड होते हैं। तो दीपक, ये आप कुछ अपने फेलो कैंडिडेट्स के लिए, मतलब फेलो जो आने वाले जो जूनियर्स हैं, जो CUET aspirants हैं, उसके लिए कुछ आप सजेशन देना चाहोगे? आप अपना मतलब कोर्स के अकॉर्डिंग, बिकॉज आप आर्ट्स से हो तो अपने सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंगली ये कुछ एडवाइस देना चाहोगे कि कैसे वो प्रिपरेशन करें?
जी।
क्योंकि आपने वैसे तो सारा बता ही दिया, बट फिर भी इन शॉर्ट्स में आप कुछ एक्सप्लेन करो उन लोगों को कि उनके डाउट्स जो क्लियर हो जाए, बिकॉज काफ़ी लोगों के डाउट्स ही रहते हैं ऐसे तो।
जी। सो फर्स्ट पॉइंट है कि आपको मल्टीपल सोर्सेज की तरफ नहीं जाना है, बस अपनी NCERT पे फोकस कीजिए एक्सेप्ट इकोनॉमिक्स। और इंग्लिश के लिए आप स्पेशली जो आपका जो बेसिक ग्रामर है उसको धीरे धीरे क्लियर करना चालू कर दीजिए, क्योंकि लास्ट ईयर का जो ट्रेंड था उसमें वोकेबलरी, फिर सिनोनिम, एंटोनिम्स, ये सब क्वेश्चंस ज़्यादा आए थे। बट इस बार का ट्रेंड क्या है कि आपका जो बेसिक्स ग्रामर है जो हम कफ, का, काफ़ी टाइम इग्नोर कर देते हैं, वैसे ग्रामर पूछ रहे हैं। एडवर्बियल फ्रेजेस हो गया, नाउन्स पे आपकी कितनी पकड़ है, एडवर्ब्स पे कितनी पकड़ है, मतलब बहुत सिंपल है, बट आप करने जाएंगे तो डेफिनेटली टफ लगता है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है। तो इंग्लिश के लिए स्पेशली आप जो क्लास का जो रीडिंग क्लास में जो हम सीबीएसई के लिए पढ़ते हैं उसके साथ साथ आप जो ग्रामर है, क्योंकि सीबीएसई में ग्रामर नहीं है, तो आप ग्रामर पर फोकस कीजिए, थोड़ा सा वोकेबुलरी पे भी फोकस कीजिए। और दूसरे सब्जेक्ट जैसे जनरल टेस्ट जो मैंने दिया था तो उसमें भी मेरा 95 परसेंटाइल है। तो जनरल टेस्ट के लिए आप बेसिकली जो थोड़ा सा मैं एक मंथ न्यूज़पेपर पढ़ा था, मतलब यहाँ पर न्यूज़पेपर अवेलेबिलिटी नहीं है, तो मैंने क्या किया था, जो पुराने न्यूज़पेपर आते हैं तो उनको ही मैं देखते रहा, तो न्यूज़पेपर से भी काफ़ी हेल्प होता है। और फिर आपके जो मार्केट में जी जनरल टेस्ट के लिए कुछ भी मटेरियल अच्छा जो आपको लगे वो मटेरियल लेके आप जीटी के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। और नेक्स्ट टिप है कि आप प्लीज़ अपने आप को एग्जॉस्ट मत करें। यदि आपके पास सफिशिएंट टाइम है, आप सिलेबस को देखें, अपने आप को समझें, एग्जाम पैटर्न को समझें, देन आप इजीली आप करेक्ट कर सकते हैं। इतना कोई टफ चीज़ नहीं है। अगर आपकी स्ट्रेटेजी अच्छी है, आपका खुद के ऊपर सेल्फ कॉन्फिडेंस है, देन ये बहुत सिंपल है, आप कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो है कि आप बोर्ड्स के टाइम पे, स्पेशली बोर्ड्स के टाइम पे आप प्लीज़ बोर्ड, बोर्ड्स पे फोकस कीजिए। मैंने ये गलती किया था, इसलिए मैं आपको ये अवेयर कर रहा हूँ कि आपके बोर्ड्स के मार्क्स पे कुछ हद तक मैटर करते हैं। तो मैंने क्या किया, जब बोर्ड्स के टाइम पे CUET में लगा रहा है, MCQ लगा रहा है, इससे क्या हुआ कि मेरा जो राइटिंग प्रैक्टिस था वो चला गया। तो मैंने बोर्ड्स जब मैंने दे दिया तो मैंने रियलाइज किया कि नहीं, थोड़ा टाइम दे देना चाहिए था। तो आप बोर्ड्स पे भी इक्वली फोकस कीजिए क्योंकि वो भी मैटर करता है। बस।
तो डेफिनेटली बोर्ड्स तो मैटर करता ही है, बट ये है कि CUET के आने से थोड़ा लोग उसके लिए थोड़ा कैजुअल हो गए हैं, बट हाँ वो तो है, ये मैटर करता है एंड उसको फोकस करना चाहिए। अच्छा ये बताओ जनरल टेस्ट के लिए कौन सी बुक्स आपने फॉलो की थी?
सर जनरल टेस्ट के लिए मैंने टेंथ का जो हमारा NCERT होता है सर, उसमें आ, कुछ वाटर, मुझे वाटर बेस्ड जो क्वेश्चन है, एक शिप इतने स्पीड से जा रहा है फिर वापस आ रहा है, तो आपको डिस्टेंस कैलकुलेट करना। एक पॉपुलर क्वेश्चन है कि एक पोल ट्रेन इतने मिनट्स में कवर करता है, तो उसका डिस्टेंस निकालना। ऐसे टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं वो आप जनरल जो NCERTs हैं, आप इलेवन ट्वेल्व का NCERTs प्लीज ना करें, टेंथ तक का NCERT या एट का NCERT, नाइन का NCERT भी इतना मैटर नहीं करता। मैथ्स के लिए वो आप NCERT कर सकते हैं। और करंट अफेयर्स के लिए, क्योंकि ये डेली अपडेट होता है, तो आप यूट्यूब में वीडियोस मिल जाते हैं, उनको देखिए। प्लस अगर आपके पास न्यूज़पेपर अवेलेबल है तो न्यूज़पेपर देखिए। इतना डीप में नहीं जाना है। आप आ, कहते हैं ना सिविल सर्विस का प्रिपरेशन आप नहीं कर रहे हैं, आपको बस आ, यही निकालना है। तो करंट अफेयर्स में इतना नहीं घुसना कि आप चार घंटा न्यूज़पेपर पढ़ते रह गए, बाकी सब्जेक्ट आपका चला गया, तो वैसे नहीं करना है। और बाकी जो लॉजिकल रीजनिंग है उसके लिए आप बहुत सारे बुक्स हैं, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप कोई पतली सी बुक लें, क्योंकि हमें मोर और लेस सबका क्या होता है कि मटेरियल्स इक्वली होता है, तो देखने में थोड़ा अच्छा लगे, ऐसा पतला सा किताब लीजिए कि पढ़ने में मतलब दिक्कत ना हो। मोटी मोटी किताब ले तो बाद में कवर होता ही नहीं है, पतली सी किताब नहीं करते।
हाँ यहाँ से हाँ यहाँ से मुझे एक और बात यहाँ पे याद आ गया कि मतलब मोटिवेशन बहुत ज़रूरी होता है। ये सबके साथ होता है, मैक्सिमम लोगों के साथ होता है, हमारे साथ भी कई बार होता है कि हम कोई चीज़ स्टार्ट करते हैं, जैसे कि बहुत मोटिवेशन और जोश में आके मैंने, जैसे कि मेरा ट्वेल्थ आ रहा है और मैं मतलब motivated होके स्टार्ट किया अपना कि अब मुझे तो CUET का भी साथ में प्रिपरेशन करना है, बट दस दिन या फिर पंद्रह दिन या फिर ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने करने के बाद, वो तो ज़्यादा ही बोल दिया मैं एक दिन, दस पंद्रह दिन करने के बाद ही थोड़ा सा फिर धीरे धीरे हम लोग कंसिस्टेंसी मतलब मेंटेन नहीं कर पाते हैं, उसमें हम लोग फिर डाइवर्ट हो जाते हैं, फिर हम एज यूजुअल जो अपना डेली शेड्यूल है वही करने लगते हैं। फ़ोन ज़्यादा यूज़ करने का हैबिट होता है, मतलब अभी के टाइम पे जो यंग जनरेशन है जो काफ़ी ज़्यादा हम लोग फ़ोन पे ही लगे रह जाते हैं। तो इन सब मामलों में थोड़ा सा ये बताओ कि कैसे आपने ये किया, क्योंकि सोशल मीडिया को सब यूज़ करते हैं अभी के टाइम में, बिना सोशल मीडिया के कोई अभी मतलब रह भी नहीं पा रहा है, ऐसा सिचुएशन हो गया और फ़ोन में भी लगे हुए हैं लोग। और दूसरी बात की कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं हो रहा है, तो उसके लिए कैसे आप मेंटेन करें कंसिस्टेंसी, फोकस रहे, डाइवर्ट ना हो, क्योंकि डिस्ट्रैक्शंस काफ़ी ज़्यादा है अभी के टाइम में, खुद समझ रहे होगे। तो इस सब पे थोड़ा पॉइंट आउट करो कि कैसा आपका इसमें था, इन सारे फील्ड में कैसा आपका एक्सपीरियंस था और कैसे आपने कोप अप किया।
जी, तो जैसा कि सर ने बोला कि मोटिवेशन के बारे में, तो हाँ ये बहुत आ, सही बात है कि मोटिवेशन से आप स्टार्ट करते हैं, एक महीना तक चलता भी है, एक महीना ज़्यादा दिन है, दस दिन तक चलता है मोटिवेशन। <laughs> लेकिन सर जहाँ पर मोटिवेशन खत्म होता है वहाँ से डिसिप्लिन अपना रोल चालू कर देता है। अगर आपको दस दिन के मोटिवेशन से भी अगर अपने आप अपने आप में डिसिप्लिन ले आते हैं कि डिसिप्लिन मतलब इतना कुछ हार्ड एंड फास्ट आपको नहीं बनाना है, सिंपल मैं टू आवर्स पढ़ूंगा, थ्री आवर्स पढ़ूंगा, मतलब मुझे पढ़ना है। तो देखिए हम मोटिवेशन से स्टार्ट करेंगे लेकिन डिसिप्लिन से कंटिन्यू करेंगे, ये स्ट्रेटेजी है। टू आवर्स देना है मतलब देना है, उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। और सर ने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि डिस्ट्रैक्शंस, तो मैं मानता हूँ कि आप जितना डिस्ट्रैक्शंस को रोकने की कोशिश करेंगे, जबरदस्ती उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे, वो उतना ही ज़्यादा इफेक्ट डालेगा आपके ऊपर। आप मोबाइल साइड कीजिए, आपको ज़्यादा यूज़ करने का मन करेगा, सामने रखिए यूज़ नहीं करने का मन करेगा, इतना इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि टाइम लिमिट कर देना है। हाँ, मैंने जब बोर्ड्स था, CUET था, तो मैंने अपना सोशल मीडिया का टाइम काफ़ी लिमिट कर दिया था, इतना नहीं, ये रिजल्ट के बाद से मैं थोड़ा ज़्यादा एक्टिव हो गया, बट उससे पहले हाँ लिमिट कर देना है कि अपने आप को इम्पोर्टेंस समझना है, अपने आप को समझना है कि नहीं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मुझे आ, अपना एग्जाम पे फोकस करना है, तो उस टाइम में कम कर दीजिए टाइम, बंद मत कीजिए कि बंद करेंगे दस दिन तक बंद रहेगा, फिर आपको खोलने का मन करेगा, तो उसको कंटिन्यू रहने दीजिए। और डिस्ट्रैक्शन को क्या करना है, मतलब इग्नोर थोड़ा सा करना है, खत्म नहीं करना है, आप खत्म नहीं कर सकते। और हाँ, सोशल मीडिया पॉजिटिव वे में भी हेल्प करता है, जैसे कि इंस्टा में कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो करंट अफेयर्स देते हैं, और मैंने ऐसा देखा कि CUET में डायरेक्ट वो क्वेश्चन उठा के दे देते हैं, तो वो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि सोशल मीडिया में आप अच्छे चैनल्स को फॉलो करें, एजुकेशनल चैनल्स को फॉलो करें, तो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा।
मतलब कि लिमिट करना है, ऐसा आपको कट ऑफ नहीं करना है। कोई भी बहुत सारे लोग पूछते हैं तो वो लोग ध्यान से सुन ले अभी कि आपको कट ऑफ नहीं करना है। आप कट ऑफ करोगे तो आपको फिर उसी चीज़ का ज़्यादा क्रेविंग होगा, आप फिर एक दिन इंस्टॉल करोगे पूरा इंस्टॉल, मान लो आपने अनइंस्टॉल कर दिया, फिर आप पाँच दिन या फिर चार दिन तक अनइंस्टॉल करके रखे और छठे दिन या फिर सातवें दिन आपको इतना ज़्यादा मन करेगा कि दोबारा इंस्टॉल करके आप फिर अपना पूरा दो तीन घंटे वहीं वेस्ट कर लोगे। तो उससे बेटर है कि आप पाँच दस मिनट रोज़ यूज़ करो तो आपको ऐसा डोपामीन जो है आपका लेवल मेंटेन रहेगा, आपको ज़्यादा उसके इफेक्ट नहीं पड़ेगा। एंड ये सब चीज़ें ध्यान में रखने वाली मोटिवेशन से आपने बहुत अच्छी बात बताई दीपक की मोटिवेशन से कंटिन्यू करेंगे मतलब मोटिवेशन से स्टार्ट करेंगे एंड डिसिप्लिन के साथ कंटिन्यू करेंगे तो ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा। तो इसको आपको फॉलो करना है जो भी वीडियोस देख रहे हैं सी यू टी aspirants तो इसको काफ़ी ध्यान में रखें आप लोग। तो अब ये बताओ दीपक कि अब हम फाइनल मतलब इस पॉडकास्ट को अब हम समाप्त करने वाले हैं। तो आप फाइनल ये बताइए कि जैसे कि कॉलेज में आप जाने वाले हैं तो आपका कैसा है? क्योंकि थोड़ा सा पूछ लेना चाहिए क्योंकि आप कॉलेज में ट्वेल्थ से जाओगे स्कूल से ट्रांजिशन फ़ेज़ होगा आपका कॉलेज लेवल में तो आपको क्या फील हो रहा है अभी, कैसा एक्साइटमेंट है? क्योंकि आपके स्कोर्स भी काफ़ी अच्छे आए हैं तो आपको तो कोई टेंशन भी नहीं है तो फिर आप कैसा फील कर
हाँ सर, हाँ डेफिनेटली चेंज हो रहा है क्योंकि स्कूल का जो स्ट्रक्चर होता है, स्कूल के जो टीचर्स होते हैं उनके साथ मतलब काफ़ी एक अच्छा बॉन्डिंग रहता है। तो वही एक डर सा लगता है कि नए माहौल में जा रहे हैं, कैसे प्रोफेसर्स होंगे, कैसे क्लासमेट्स होंगे, कैसे फ्रेंड्स बनेंगे। तो वो तो डर, वो डर तो जनरल है, हर किसी को होगा। और नेक्स्ट चीज़ है कि नए इन्वायरमेंट में जा रहा हूँ सर, मतलब छोटे से शहर में रहा हूँ, फिर इतने बड़े शहर में जाना, वहाँ पर पढ़ना, तो काफ़ी हद तक लगता है कि नहीं मैनेज हो जाएगा खुद से, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा एडजस्टमेंट में, लेकिन मैनेज हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल, वो मैनेज तो हो ही जाता है बट आप ही बताइए कि आपके क्या क्या एक्सपेक्टेशंस हैं कॉलेज लाइफ से? ये मेरा लास्ट क्वेश्चन होगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कई बार हम लोग बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लेके चले जाते हैं अलग अलग लोगों की अलग अलग एक्सपेक्टेशन होती है और आप तो ड्यू में आप जाने वाले हो, आपके स्कोर काफ़ी अच्छे हैं तो आपको मोस्ट प्रोबेबली हिंदू कॉलेज मिल जाएगा। एंड तो आपने पहले से मतलब क्या कुछ एक्सपेक्ट कर रखा है या फिर नहीं रखा है, और अगर कर रखा है तो क्या एक्सपेक्टेशन है आप?
डेफिनेटली एक्सपेक्टेशंस हैं। अ, सबसे पहले तो स्टडी इन्वायरमेंट जैसे वहाँ पर है ही, स्टडी इन्वायरमेंट चाहिए, अच्छे अच्छी फैकल्टीज होंगे वहाँ पर। नेक्स्ट चीज़ है कि इसके साथ साथ पढ़ाई के साथ साथ एक प्लेटफॉर्म मिल सकता है मुझे जहाँ पर मेरा पर्सनैलिटी डेवलपमेंट और ज़्यादा होगा। मेरा पर्स इस चीज़ के ऊपर मैं ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ कि हाँ मुझे वहाँ पर कुछ अच्छा मिलेगा, अपने आप अपने आप का बेटरमेंट करने का मौका मिलेगा सर।
चलिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, जान करके एंड आपके फ्यूचर के लिए all the best best wishes and बाकी सी यू टी एस्पिरेंट्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं काफ़ी उन्हें भी मिला होगा इंस्पिरेशन एंड आपने जो बातें बताई वो काफ़ी उनके लिए हेल्पफुल रही होंगी जिससे कि वो अच्छे से प्रिपेयर कर पाए नेक्स्ट अपने मतलब सी यू टी के लिए। And thank you so much Deepak for joining in, thank you so much, all the best.
Thank you sir.